Hello, good morning students. Welcome to my channel. Today in this class we are going to read second part of chapter 6, The Girl Who Hated Books of your book Communicate with Cambridge. आज हम इस स्टोरी का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं पेज नंबर 84 से। तो पार्ट वन को रिकैप्चुलाइज कर लेते हैं जल्दी से। इस कहानी के पहले भाग में हमने पढ़ा था कि मीना नाम की एक लड़की थी और उसकी एक बिल्ली थी मैक्स। मीना और उसकी बिल्ली मैक्स दोनों को किताबों से बहुत ज्यादा नफरत थी। उनके घर में हर जगह किताबें ही किताबें फैली हुई थी। और एक दिन जब वो मैक्स को ढूँढने निकली, ऊपर चढ़ी जहां पे वो बैठी हुई थी मैक्स, तो किताबों के ढेर से मीना नीचे फिसल गई और फिर कुछ अजीब हुआ। सारी किताबें आसमान में उड़ने लगी, घर की छत पर उड़ने लगी और उनमें से जो कैरेक्टर्स थे वो गोल गोल घूमकर नीचे जमीन पर गिरने लगे, जिसमें elephant, frog, giraffe, rabbits, monkeys, ये सारे एनिमल्स थे। इनके साथ ही साथ एम्परर्स, प्रिंस, प्रिंसेस, ये सब भी शामिल थे। तो आइए अब इसके आगे क्या हुआ कहानी में पढ़ते हैं। We are going to start from page number 84. Stop, cried Meena. Meena जोर से चिल्लाई, रुक जाओ, बंद कर दो ये सब। ऐसा क्यों चिल्लाई वो? क्योंकि एलिफेंट जो है वो जगलिंग करते हुए प्लेट्स तोड़ रहा था और रैबिट क्या कर रहा था? रैबिट टेबल के पांव कुतर रहा था। तो ये सब देखते हुए मीना ने कहा, स्टॉप, रुक जाओ, गो बैक, वापस चले जाओ। But there was so much going on that no one heard her speak. लेकिन वहां इतना कुछ चल रहा था, इतना शोर था कि किसी ने भी मीना की आवाज नहीं सुनी। She grabbed the nearest rabbit and tried to stuff him into a cookbook. तो सबसे पास में जो रैबिट था, मीना ने उसको पकड़ने की कोशिश की और किताब में वापस रखने की कोशिश की। But that scared him so much, he wriggled out of Meena's hand and ran away. और इससे वो रैबिट इतना डर गया कि वो हिलते डुलते मचलते हुए मीना के हाथ से निकलकर दूर भाग गया। She opened another book. फिर उसने दूसरी किताब खोली। And four ducks flew out. और उसमें से चार बत्तखें उड़कर बाहर आ गईं। She slammed it shut again. तो उसने जोर से किताब को बंद कर दिया। This won't work, said Meena.
ऐसे काम नहीं चलेगा, मीना ने कहा। I don't know who goes in which book, she thought for a minute. I know, she said. I'll go to everyone and ask them where they belong. तो मीना ने सोचा कि ये कैसे पता चलेगा, मुझे नहीं पता कि कौन सा क्रिएचर, कौन सा कैरेक्टर किस किताब से निकल कर आया है। उसने कुछ देर सोचा और फिर उसने कहा कि ठीक है, मैं एक एक के पास जाऊंगी और पूछूंगी कि वो कहाँ से निकल कर आए हैं। She started with one strange creature she didn't recognize at all. उसने एक अजीब से जंतु से शुरुआत की जिसे वो नहीं पहचान पाई थी कि ये कौन है। Who are you? She asked. तुम कौन हो? उसने पूछा। A is for aardvark. A aardvark के लिए है। The animal said angrily. Animal ने गुस्से से कहा। And marched off in search of her alphabet book. और मार्च करते हुए अपनी अल्फाबेट की किताब को ढूंढते हुए वो आगे चला गया। Then she had another idea. और फिर उसको दूसरा आइडिया आया। She picked up the nearest book and began to read aloud. और फिर उसने पास में रखी हुई दूसरी किताब उठा ली और जोर से पढ़ने लगी। Once upon a time, Meena began, in a land far far away. एक बार की बात है, पढ़ना शुरू किया दूरवर्ती एक क्षेत्र में। जब आप कहानियां पढ़ते हैं तो मोस्टली कहानियों की शुरुआत किस लाइन से होती है? वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है। तो ऐसे ही मीना ने भी पढ़ना शुरू किया। Slowly the creature stopped jumping and chattering. तो धीरे धीरे जैसे उसने कहानी की शुरुआत की, सभी एनिमल्स ने कूदना और शैतानी करना बंद कर दिया। They came closer and closer to hear what happened next. वो सब आकर उसके पास बैठ गए ये जानने के लिए कि इसके बाद क्या हुआ। Soon they were all sitting in a circle around her, listening to her read. और जल्द ही वो सब एक गोल घेरा बनाकर मीना के चारों तरफ बैठ गए और ये सुनने के लिए उत्सुक थे कि कहानी में इसके बाद क्या हुआ। When Meena reached the top of the second page, जब मीना बुक के सेकंड पेज पर पहुंची, the cats in the circle jumped up. तो सर्कल में जो बिल्ली बैठी हुई थी वो कूदकर आ गई। That's us, they cried. ये तो हम हैं, वो चिल्लाई। That's our page, that's our book. ये तो हमारा पेज है, ये हमारी किताब है। They leapt out of the circle, jumped into her lap and disappeared into the book. वो सब कूदकर मीना की गोद में आकर बैठ गई और फिर किताब में गायब हो गई। Meena clapped it shut before they could pop out again. और इससे पहले कि वो फिर से फुदक कर बाहर आ जाती, मीना ने किताब झट से बंद कर दी।
She grabbed another story. फिर उसने दूसरी कहानी की किताब उठाई। One by one she began reading all her books. एक एक करके उसने अपनी सारी किताबें पढ़नी शुरू कर दी। And one by one the creatures found out where they belonged. और एक एक करके सभी जंतुओं को, जानवरों को पता चलता गया कि वो कहाँ से निकल कर आए थे। At last there was just one little rabbit in a little blue coat left in the room. वो सारे जानवर जब उनके किताब में उनका पन्ना आया तो वो वापस चले गए, लेकिन लास्ट में कौन बचा? एक छोटा सा रैबिट जिसने ब्लू कलर का कोट पहना हुआ था, वो अकेला रूम में रह गया। Meena slowly picked up a book. Meena ने धीरे से एक किताब उठाई। It was the tale of Peter Rabbit. उस किताब का नाम था the tale of Peter Rabbit. आप सब में से जिसने किताब पढ़ी है, ये स्टोरी पढ़ी है the tale of Peter Rabbit, उसमें उस रैबिट का क्या नाम था कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। Maybe I could keep this rabbit with me, she thought. तो मीना ने सोचा कि क्यों ना मैं इस रैबिट को अपने पास रख लूं। She was beginning to feel lonely now that everyone else was gone. और अब वो अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रही थी क्योंकि अब तक सब जा चुके थे। But the little rabbit stood in front of her, shifting nervously from foot to foot and twitching his nose. लेकिन छोटा सा जो रैबिट बचा हुआ था वो उसके सामने खड़ा हो गया और धीरे धीरे एक एक कदम वो आगे बढ़ता जा रहा था अपनी नाक को खुजलाते हुए। He was anxious to get back home. वो भी अपने घर जाने को उत्सुक था। So with a big sigh, तो एक गहरी सांस लेकर Meena opened the last book. Meena ने आखिरी किताब खोली। The rabbit hopped in. Rabbit उसमें कूदकर चला गया। And with a flash of his white cotton tail he was gone. और उसकी चमकती हुई लास्ट में कॉटन टेल केवल पूंछ दिखाई दी और वो तभी किताब में वापस चला गया। He was gone, वो जा चुका था। The house was quiet. अब घर बिल्कुल शांत था। Max sat on some books washing his face. और मैक्स कुछ किताबों के ऊपर चढ़कर बैठ गया और अपने चेहरे को साफ कर रहा था। Meena sighed. मीना ने गहरी सांस ली। I'll never see those rabbits again, she said. मैं इन रैबिट्स को दोबारा नहीं देख पाऊंगी, उसने कहा। Then she noticed that the books were still there lying around her. She started to smile. और फिर उसने ये ध्यान दिया, नोटिस किया कि किताबें तो अभी भी उसके आसपास हैं चारों तरफ, तो ये सोचकर वो मुस्कुराई। When her parents came in that afternoon, They couldn't believe their eyes. और जब उस दिन दोपहर में उसके पेरेंट्स वापस आए तो उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। Not because the curtains were gone and the dishes were broken and the table legs were chewed up. इसलिए नहीं कि पर्दे फटे हुए थे, प्लेटें टूटी हुई थी और टेबल के पैर कुतरे हुए थे। But because there sitting in the middle of the room was Meena, she was reading a book. क्योंकि वहां कमरे के बीच में मीना बैठी हुई थी और वो क्या कर रही थी, वो किताब पढ़ रही थी। तो ये देख करके उसके पेरेंट्स बहुत सरप्राइज हो गए, हैरान हो गए और ऑब्वियसली उन्हें अच्छा लगा होगा, है ना। तो स्टूडेंट्स, ये स्टोरी कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए, लाइक बटन को प्रेस कीजिए और हाँ, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फिर मिलेंगे इस चैप्टर की एक्सरसाइजेस के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a good day.